सुन रहे हैं तो Mamma की जो प्रशासन की कला थी, प्रशासन माना एडमिनिस्ट्रेशन, और आप सबको पता हो कि फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव हेड हमारी Mamma थी, और बाबा Mamma के नाम से सब जगत गुरुओं को, राजाओं को, जो ये थे यूके के, लंदन वगैरह के जो ये वाइसरॉय वगैरह, सबको बाबा Mamma के नाम से पत्र भेजते थे। और वो पत्र हम लोग को सबके पास आता था मुरली में लिख करके। बाबा जो भेजते थे ना, तो मुरली में आता था वो लिखा हुआ कि ये बाबा ने ये Mamma के नाम से ये पत्र फलाने शंकराचार्य को भेजा, फलाने उसको भेजा। तो हमेशा Mamma की साइन होती थी। तो बाबा ने Mamma को जो चुना फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव हेड, तो उसके पीछे राज क्या थे? पहली बात ये थी जो कि Mamma ने अपने जीवन में एक असूल बना लिया था। वो असूल क्या था कि Mamma कोई भी मिस्टेक अगर हुई, इशारा मिला, वो मिस्टेक Mamma ने कभी भी रिपीट नहीं की। एक भूल करके दोबारा Mamma ने वो भूल कभी नहीं की। बाबा को कोई भी बात के इशारे भी देने नहीं पड़ते थे। आखिर थी तो Mamma छोटी आयु की, सोलह वर्ष की आई थी, और बाबा ने धीरे धीरे इतनी जिम्मेवारी दे दी Mamma को, जो Mamma का डील डॉल सब बदल गया एकदम। जैसी उसकी थिंकिंग थी, बाबा ने उसका स्वरूप भी वैसा बना दिया। तो Mamma की विशेषता कि एक भूल करके दोबारा नहीं। दूसरा, Mamma के अंदर एक विशेषता जो हम लोग अनुभव करते थे, सब बच्चों के साथ समान, सब बच्चों के साथ समान। और उसमें भी एक एलन फॉरेस्ट में Mamma आई थी, हम लोग तो बच्चे होते थे, तो म्यूजिकल चेयर हम खेलते थे Mamma के साथ। Mamma हारमोनियम बजाते थे और हम लोग म्यूजिकल चेयर खेलते थे। हाँ, याद है, वो खेला हुआ याद है। तो Mamma आमतौर पर जो बजाता है बेल या कुछ करता है उसके आंख पे पट्टी बांध देते हैं, लेकिन Mamma के आंख पे कोई पट्टी नहीं बांधते थे। Mamma के उस चेहरे को पीछे नहीं करते थे, बस Mamma बजाती जाती थी, बजाती बजाती और फिर खिलाती थी। तो ये एक समदृष्टि, कोई भी बच्चे ने इसको जिता दूं इसको जिता दूं, नहीं, वो नहीं, सबके प्रति। तो ये Mamma की एक विषय जो समदृष्टि, सब बच्चे Mamma को ऐसे लगते थे जैसे कि समान है। तीसरी चीज जो हमने देखी Mamma के लाइफ में, Mamma ने अपने जीवन का एम ऑब्जेक्ट सेट किया हुआ था। नलिनी बहन बताते हैं कि एक बार Mamma ने देखा एक चिड़िया थी, वो चिड़िया आकर के अपने बच्चे के मुंह में दाना डाल रहे थे। तो नलिनी बहन देख रही थी, Mamma भी देख रही थी। नलिनी बहन अभी बिल्कुल नई नई सी थी, एकदम जैसे कहते हैं बिल्कुल बिल्कुल शुरू की। तो Mamma ने कहा तुम क्या देख रही हो? तो Mamma ने कहा कि नलिनी बहन ने चिड़िया देख रही हूँ, चिड़िया कैसे आती है, अपने बच्चे को दाना मुंह में डालती है, उसको दाना खाना सिखा रही है। तो उन्होंने पूछा तुम्हारा एम ऑब्जेक्ट लाइफ का क्या है नलिनी बहन से? तो नलिनी बहन ने अपने रूप से बताया ये मेरा एम। Mamma ने कहा ये तो पशु पक्षी भी करते हैं, बच्चों को संभालना करना, बड़ा करना, सेट करना, ये तो पशु पक्षी भी करते हैं। हमारे जीवन का एम ऑब्जेक्ट क्या है? वो Mamma ने उनको स्पष्ट किया कि हमारे जीवन का एम ऑब्जेक्ट ऐसे देवता बनना है। तो इस प्रकार Mamma बच्चों को एम ऑब्जेक्ट लाइफ का क्या होना चाहिए उसकी समझ बड़ी लॉजिकली दिया करती थी। तीसरा जो Mamma की एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटी थी, लव एंड लॉ का बैलेंस। ये एक घटना से आप समझ सकेंगे। हमारी मोहिनी बहन थी ना, जो दादी जी के साथ रहती थी, उनको लिटिल मोहिनी कहते थे। मोहिनी बहन बाबा के बहुत लाडली, बाबा उसको देव कन्या कहता था। वो लखनऊ से निकली थी और मधुबन फिर फिर बहुत समय दिल्ली में भी रही, नंगल में ब्रिजमोहन भाई के साथ भी रही और उसके बाद मधुबन में रही दादी जी के साथ। तो ये ना मुरली, इनकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी थी। तो उन दिनों में मुरली जो होती थी ना, वो स्टेंसिल पर लिखी जाती थी। हम लोगों ने भी लिखी है, स्टेंसिल पर लिखते थे, उसको फिर लिथो करते थे।
बैंगनी रंग की होती थी, पर्पल कलर की। तो वो मुरली जो थी वो लिखती थी। मुरली बाबा की उन दिनों में लंबी भी होती थी, पाँच पाँच पेज की भी होती थी। तो मोहिनी बहन मुरली लिख लिखती थी और जो बाब Mamma की माँ थी, उनका नाम मैं रोचा, रोचा, उनकी ड्यूटी थी खाना खिलाने की। तो सबको ये है बारह बजे बेल बजता है मधुबन में, सबको भोजन करना है और कोई लेट आता है तो एक चलो थोड़ी देर लेट आ जाएगा, लेकिन ज़्यादा तो नहीं होना चाहिए ना। तो ये मुरली लिख करके और तब भोजन करने जाती थी, तब तक रोचा बैठी रहती थी। तो एक दिन Mamma निकली राउंड पर आई तो Mamma ने रोचा को कहा, रोचा तुम अभी तक बैठी हो? हाँ Mamma मोहिनी नहीं आई है, अभी मोहिनी को खाना खाना है। अच्छा मोहिनी को बुलाओ। बुलाया गया मोहिनी बहन को। मामा ने कहा देखो तुम्हारे कारण से ये बैठी है, कल से तुम ठीक टाइम पर। हाँ Mamma ठीक टाइम। कल आया तो Mamma आ, पूरा अटेंशन रखती थी, एडमिनिस्ट्रेशन की क्वालिटी है ना, अटेंशन रखती थी। Mamma ने देखा आज फिर ये नहीं आई है और रोचा बैठी है, तो Mamma ने कुछ नहीं किया, दो उस दिन छोड़ दिया। तीसरा दिन फिर देखा, फिर वही वही सोचा कि मैं मुरली पूरी कर लूं फिर जाऊं। रोचा बैठी थी, Mamma ने बुलाया। Mamma ने कहा अच्छा मोहिनी कितने बजे बेल लगता है? इतने बजे। अच्छा खाना खाया? नहीं खाया, अभी खाना है। ये रोचा तुम्हारे कारण से बैठी है, उसका कितना समय जा रहा है, कल से तुमको खाना खिलाना है। ठीक है, कल से खाना खिलाएंगे। कल से खाना खिलाना शुरू किया तो जब तक सब लोग खाना खाएं उनका खाना पूरा हो गया, वो मतलब खा नहीं सकी। इतना खाना खिलाने के बाद दिल भर जाता है ना, तो वो खा ही नहीं सकी। एक दिन रोचा को कहा, रोचा तू मेरे पर रहम कर, तुम Mamma को कहे Mamma मैं ही संभालूंगी, इसको छोड़ दो। Mamma ने कहा नहीं, लॉफुल थी Mamma. ने कहा इसको पंद्रह दिन खाना खिलाना है। पंद्रह दिन मोहिनी बहन ने खाना खिलाया। उसके बाद मोहिनी बहन कहती है मेरी जिंदगी की धारणा बन गई कि मैंने कभी किसी को इंतजार नहीं कराया।
नहीं तो लोग इंतजार करते हैं ना, बैठे हैं ठीक है, किसी को भी इंतजार कहती है मैंने नहीं कराया, ये मैंने अपनी पक्की धारणा बनाई। तो Mamma लॉफुल भी थी तो लॉफुल भी थी, और वो एडमिनिस्ट्रेशन में चलता है। फिर Mamma जो थी वो भाषण करना आया, निर्वैर भाई को आया ये इनविटेशन भाषण का वर्ल्ड पीस पर था। तो कहा Mamma मैं तो भाषण नहीं कर सकता हूँ। Mamma ने उनको सिखाया, आओ मेरे साथ। Mamma ने बैठ करके उनको सारा भाषण सिखाया, और जब उन्होंने भाषण किया तो भाषण बहुत अच्छी तरह रिसीव हुआ, और उनको आ, Mamma को जाके उन्होंने बताया Mamma ऐसे हुआ। तो Mamma के अंदर कला भरने की, एक होता है प्रशासन, प्रशासन में अच्छा आप नहीं कर सकते हो छोड़ो वो कर लेगा, नहीं, Mamma के अंदर आत्मा में कला भरने की विशेषता थी। Mamma करके सिखाती थी, साथ लेती थी, ये बहुत बड़ी Mamma की विशेषता थी, एम्पावर करना। जब मैंने भी कहा Mamma को कि मैंने जाना है सेंटर पर, टेंथ पास किया था, हाई स्कूल पास किया, Mamma को कहा कि लंबी स्टोरी शॉर्ट में जाना है, तो Mamma ने क्या कहा, Mamma ने कहा, पेरेंट्स भी बैठे थे और Mamma भी थी, कानपुर की बात है। Mamma ने मेरे को कहा तुम इतनी मिर्ची खाओगी? मैंने कहा खा लूँगी। Mamma ने कहा मटका भर के पानी पियोगी? मैंने कहा पी लूँगी। Mamma ने कहा शेर से डरोगी तो नहीं? मैंने कहा नहीं डरूंगी। मेरी आयु क्या थी? साढ़े चौदह वर्ष का बच्चा, इतनी सी मेरी आयु। और Mamma ने हाथ से ऐसे किया, मैंने आंख झपक ली। तो Mamma ने कहा तुम तो डर गई। तो मैं तो चुप हो गई। Mamma ने कहा कि यदि बाबा को साथ रखोगे तो कभी भी कोई भी बात से डर नहीं, सर्वशक्तिवान मेरा साथी है, ये पाठ पक्का करना तो कभी भी डर नहीं लगेगा। ये Mamma की वो शिक्षा थी। फिर मैंने अपना जो समर्पण पत्र था वो भी Mamma को लिख के दिया, बड़ी सुंदर हैंडराइटिंग में डिजाइन करके दिया था। Mamma लास्ट में कानपुर से बॉम्बे गए हैं सर्जरी के लिए, तो मैंने ट्रेन में Mamma एक बार लिखा, Mamma ने उसमें करेक्शन दी, उसके बाद लिख करके मैंने Mamma को लेटर ट्रेन में दिया। इस प्रकार से Mamma के प्रशासनिक करना। फिर Mamma की एक विशेषता ये थी, मानो किसी ने कुछ कहा तो Mamma लिसनर अच्छी थी, गुड लिसनर।
किसी के अंदर कोई चल रहा है संकल्प तो उसको कट नहीं करती थी, क्योंकि वो कमजोर आत्मा है उस समय, उसके अंदर चल रहा है तो वो कहाँ जाएगा, किसको सुनाएगा। तो Mamma के पास आते थे, Mamma प्यार से सुन लेती थी और फिर प्यार से उनको बाद में शिक्षा देती थी, कंफर्म करती थी। तो Mamma की विशेषता चक्कर लगाती थी Mamma, भंडारे में, में खाना खिलाने के टाइम पर रात को चक्कर लगाती थी। तो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन जो होती है वो Mamma अपने पास रखती थी, खुद देखती थी। तो उससे Mamma के अंदर ये भी एडमिनिस्ट्रेशन की Mamma की क्वालिटी है। फिर Mamma ने सिखाया कभी भी ना नहीं बोलनी है, कभी भी। ये Mamma की एक खास विशेषता थी कि कोई व्यक्ति आगे बढ़ता है, आगे बढ़ने के पीछे राज होता है, राज होता है। तो Mamma कभी भी ना नहीं बोलती थी। और एक बात लोग प्रश्न पूछते थे, बाबा ने Mamma को इतना आगे क्यों कर दिया और सब दादियां इतनी Mamma से पुरानी हैं, Mamma से पहले आई हुई हैं, उनको नहीं दिया। वहां सीनियरिटी वगैरह कुछ नहीं होता था, गुणों के आधार से था कि ये सीनियर है, ये सीनियर है ना। Mamma से बड़ी बहुत सारी थी, परंतु Mamma को क्यों सिलेक्ट किया? मैं दो बातें Mamma की वो बताती हूँ। एक बार Mamma की लाइफ में जो डिसिप्लिन था, रेगुलरिटी थी, एक बार बॉम्बे में एक मंत्री मिलने के लिए आए। वो मंत्री, उसने, मंत्री लोग होते हैं, पॉलिटिशियन होते हैं, लेट नाइट ये लोग काम करते हैं, तो Mamma से मिलने के लिए वो मिडनाइट आए। तो Mamma तो जागी हुई थी। Mamma की विशेषता थी वो दो बजे उठ जाती थी, हमेशा दो बजे उठ जाती थी। अब चला गया मंत्री मिल करके, एक बज गया, लेकिन Mamma दो बजे उठ करके फिर बैठ गई। रमेश भाई ने कहा, Mamma आप रात को इतना देर से सोए हो, आप रेस्ट कर लो। Mamma ने क्या कहा, मैं इंसान की अपॉइंटमेंट के लिए जाग सकती हूं, तो क्या भगवान की अपॉइंटमेंट के लिए नहीं जागूंगी?
मंत्री की अपॉइंटमेंट के लिए मैं जाग सकती हूँ, लेकिन अपने प्यारे बाबा की जो भगवान है पिता, उसकी अपॉइंटमेंट के लिए मैं नहीं जाऊँगी। थी Mamma की विषय। फिर एक बार बाबा कोई वीआईपी को कुछ समझा रहे थे, तो Mamma भी बैठी थी और दीदी भी बैठी थी। जब दीदी ने कहा बाबा आप Mamma को इतना क्यों करते हो, और भी तो बहुत हैं, तो बाबा ने कहा था बच्ची इसका जवाब मैं तुमको बाद में दूंगा। तो ये वो इंस्टेंस है जबकि बाबा समझा रहे थे और Mamma भी बैठी थी तो दीदी भी बैठी थी, तो Mamma दत्त चित्त होकर के सुन रही थी बाबा क्या समझा रहे। दीदी को बीच में संकल्प आया, उठ के गई और सौगात टोली अरेंज करने के लिए उठ के गई। वो वापस जब वो चले गए वीआईपी, तो बाबा ने कहा दीदी बाबा ने इस पॉइंट पर उस आत्मा को क्या समझाया? तो दीदी का तो मिस था। और आप जानते हैं जब हम किसी काम के लिए उठते हैं उसके पहले संकल्प भी चलते हैं, तो आधे एब्सेंट तो हम उस समय भी होते हैं। तो Mamma ने, दीदी ने कहा बाबा मेरे को सौगात अरेंज करनी थी, लच्छू के पास में गई थी। तो फिर बाबा ने Mamma को पूछा, Mamma बाबा ने इस विषय पर उस आत्मा को क्या समझाया? Mamma ने हू बहु रिपीट कर दिया। तब बाबा ने कहा Mamma देखा, ये दीदी देखा, ये है अंतर। तो ये Mamma की बाबा के प्रति जो respect, administration means respect, love, बाबा के प्रति प्यार, बाबा के प्रति रिस्पेक्ट। Mamma ने बाबा को कभी भी साधारण रूप में नहीं देखा। बच्चे बाबा के साथ हंसी कुड़ी कर लेते थे, लेकिन Mamma ने कभी भी बाबा के साथ हल्कापन नहीं रखा। बाबा के साथ सदा ये भगवान है, ये मेरा टीचर है, उस भावना से बाबा को।
इसलिए Mamma Mamma बन गई। ठीक है, ओके। चलो अभी प्यारे बाबा को भोग स्वीकार कराएंगे मिलजुल करके। आज अपने योगेंद्र भाई के लिए भी है और हमारी बीना बहन जो विधात्री बहन की लौकिक मदर उनके प्रति भी है, और भी एक किसका भोग है तो।